नमस्कार मित्रों, मैं आचार्य सुभाषिश, स्वागत है मेरे YouTube channel Jyotish Acharya में। मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि कार्तिक महीने में जो उत्पन्न जातक होते हैं unka swabhaw kaisa hota hai. ऐसे ही बताऊंगा मार्गशीर्ष में उत्पन्न जातक, मतलब कि दिसंबर के महीने में जो जातक उत्पन्न होता है वह किस स्वभाव का होता है, उसको जीवन में किन किन चीज़ों का सामना करना पड़ता है। इस मास में जन्मे लोग चुंबकीय आकर्षण शक्ति वाले होते हैं। इनका व्यक्तित्व ऐसा होता है कि जैसे एक चुम्बक लोहे को खींच लेती है। आप इनके पास बैठेंगे तो आपको समय का पता ही नहीं चलेगा कि हमारा समय कहाँ बीत गया। अपने आप में ये चुंबकीय शक्ति लिए हुए होते हैं। हर व्यक्ति का मन मोह लेते हैं। हर व्यक्ति इनके साथ बैठना चाहता है। ये लोग पराक्रमी, ज्ञान विज्ञान आदि विषयों के पंडित होते हैं। ये लोग त्यागी भी होते हैं, धैर्यवान भी होते हैं। ये लोग चाटुकारिता, चाटुकारिता का मतलब है इनको चापलूसी पसंद नहीं है। अगर इनके पास जाकर के आप इनकी चापलूसी करते हैं तो वो भी पसंद नहीं है, और ये भी किसी और की चापलूसी करना पसंद नहीं करते। ऐसे लोगों के अनेक सच्चे मित्र होते हैं। अगर ये मित्रता करते हैं तो उनमें सच्चे मित्रों की संख्या अधिक होती है, परंतु शत्रुओं की संख्या भी अधिक होती है। स्वास्थ्य इनका उत्तम रहता है, आयु दीर्घ होती है, इनकी आयु लंबी होती है, लेकिन कुछ लोगों की अकाल मृत्यु हो सकती है। इनका भाग्योदय जो होता है 24 से लेकर 32 वर्ष की उम्र में भाग्योदय हो जाता है। आर्थिक स्थिति इनकी अच्छी रहती है। संतान में पुत्र की अपेक्षा पुत्री अधिक होती हैं। ये लोग युवावस्था में लाभ कमाते हैं और कभी-कभी इन्हें आर्थिक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। आज मैंने आपको बताया कि दिसंबर के महीने में जो जातक पैदा होते हैं, मतलब कि मार्गशीर्ष में जो जातक उत्पन्न हुआ है उसका स्वभाव कैसा होगा, उसके साथ क्या घटित होगा। अगली वीडियो में आपको बताऊंगा पौष, माह और फागुन के महीने में जो जातक जन्मे होते हैं unka swabhaw किस प्रकार का होता है। आज के लिए इतना ही, फिर किसी नए विषय के साथ उपस्थित रहूंगा। जय श्री राम, जय श्री बालाजी।